Prime factorisation इस नंबर का फाइंड करेंगे तो आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि prime factorisation number होते हैं कौन से। वन जो होता है वो prime number नहीं होता है। Prime number जो होते हैं वो होगा टू, थ्री, फाइव, सेवन और नाइन भी नहीं होगा, इलेवन। यानी कि इसका मतलब ये है कि ये नंबर ऐसे हैं जो कि सिर्फ अपने नंबर पर ही डिवाइड होते हैं, यानी कि किसी और टाइम टेबल में नहीं आते हैं। जो नाइन है वो थ्री टाइम टेबल में भी आता है, इसलिए वो Prime number नहीं है। अब हमने इसकी Prime Factorisation फाइंड करेंगे। इसके लिए सबसे पहले ऐसे करके चार्ट सा बनाते हैं, तो 154 यहाँ पे लिखेंगे। अब हमने देखना है कि इसका जो लास्ट नंबर यानी कि जो यूनिट है वो हमारे पास क्या है, ये जो है इवन है, तो इसका मतलब इसको हम टू के साथ सॉल्व कर सकते हैं। तो इसको टू के साथ डिवाइड करेंगे फिर 154 को। अगर आपको बड़ा नंबर डिवाइड नहीं करना आता तो आप इसको साइड पे ऐसे रख के तो आप इसको 154 यहाँ लिखेंगे और टू इधर, इसके साथ डिवाइड करेंगे तो टू टाइम सेवन फोर्टीन होता है, तो इधर फोर्टीन लिख दिया क्योंकि टू टाइम एट सिक्सटीन था, वो बड़ा था इसलिए सेवन के साथ होगा। फिर टेक अवे करेंगे तो four five take away four is one होता है और ये जो फोर है इसको भी नीचे ले जाएंगे, अब ये बन जाएगा फोर्टीन। फिर टू टाइम सेवन इज़ फोर्टीन और दोनों को टेक अवे किया तो आंसर ज़ीरो, यानी कि इसका मतलब है इसकी जगह पे हम सेवेंटी सेवन लिखेंगे इधर। अब ये सेवेंटी सेवन इधर आ गया। अब आपने देखना है कि ये किस नंबर पे जा सकता है। थ्री के साथ इसको चेक करके देख लेते हैं कि ये थ्री में जाता है कि नहीं जाता, तो इसलिए आपको नहीं अगर कंफर्म है तो आप थ्री के साथ इसको डिवाइड कर लेंगे। तो अब देखिए थ्री टाइम्स टू इज़ सिक्स होता है और बाकी रह थ्री टाइम टू इज़ सिक्स, माइनस किया तो वन आ जाएगा। और ये सेवन अब इसको नीचे हमने यहाँ लिख दिया, ये जो होता है सेवनटीन हो जाता है। तो थ्री टाइम फाइव जो होता है फिफ्टीन होता है, थ्री टाइम सिक्स इज़ एटीन होता है, यानी कि थ्री टाइम फाइव इज़ फिफ्टीन। और इसमें हमारे पास रिमाइंडर टू आता है। इसका मतलब है कि हाँ ये इस, इस वाले को हम यहाँ नहीं लिख सकते क्योंकि रिमाइंडर जिसमें आ जाता है उसको नहीं हम सॉल्व कर सकते। अब आपने देखना है कि थ्री में तो नहीं जाता, फाइव में नहीं जा सकता, तो ये किस टाइम टेबल में जा सकता है, ये सेवन टाइम टेबल में आता है। तो इसको सेवन के साथ डिवाइड करेंगे और इसको आप चेक भी कर सकते हैं इधर साइड पर रख के, सेवेंटी सेवन इधर है और सेवन चेक, तो सेवन टाइम वन इज़ सेवन होता है। फिर इसको टेक अवे किया ज़ीरो, अब ये सेवन इसको भी नीचे लिख दिया, सेवन टाइम वन इज़ सेवन, इनको दोनों को टेक अवे किया ज़ीरो, यानी कि अगर यहाँ पे ज़ीरो है तो फिर हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो इसका मतलब है कि जब हम इसको सेवन से से सेवेंटी सेवन को डिवाइड किया सेवन से तो आंसर इलेवन आता है, तो इसकी जगह पे हमने इलेवन लिख देना है। अब ये इलेवन है, आपको पता है इलेवन भी Prime number है, तो इसलिए अब यहाँ पे हम लिखेंगे इलेवन, इसको डिवाइड किया इलेवन के साथ तो आंसर आ गया वन। ये जो हमारे पास साइड वाले numbers होते हैं ये वाले, इनको फिर आप लिख सकते हैं कि 154 का Prime Factorisation फाइंड करना था तो आंसर आएगा टू टाइम्स, इसमें हमेशा मल्टीप्लाई का साइन आता है, मल्टीप्लाई बाय सेवन टाइम्स बाय इलेवन। अब आप कंफर्म करने के लिए, ये आपका वैसे आंसर है लेकिन अगर इसको कंफर्म करना चाहते हैं तो आप इसको मल्टीप्लाई करके देखेंगे तो आंसर 154 ही आता है।